चानक्या नीती, लक्ष्य तै करने से पूरा होने तक इन तीन बातों का रखे खास ध्यान काम्याभी कदमों में होगी चानक्या की नीतिया व्यक्ति को सदैव अच्छे कारियों को करने के लिए प्रेरित करती है मंजिल को पाने में कई तरह के उतार चड़ावाएंगे लेकिन इनका सामना कैसे करना है ये चानक्या ने बखु भी बताया है, इनका पालन करने वालों को सफलता जरूर मिलती है सब्सक्राइब तो वही करेंगे जो अपनी मासे बहुत प्यार करते हैं इमांदारे, जीवन में अपने लक्षे को पूरा करना चाहते हैं तो उसकी प्लानिंग मजबूत होना आवश्यक है लक्षे तेक करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह रिसर्च करें उसक्षेत्र से जुड़े अनुभवी लोगों से सलाह लें सबसे जरूरी है कि जो कार्य शुरू करने का बीला उठाया है तो अपने काम में पूर्ण रूप से इमांदारी और भरोसा रखें शौटकर्ट न अपनाए क्योंकि ऐसी सफलता मात्र पलभर की होती है उसके बाद हार कम मूँ देखना पड़ता है परिश्रम से मिलेगा शुब परिणाम मेहनत कभी जाया नहीं जाती जो पूरी लगन और ताकत के साथ अपने लक्ष की ओर बढ़ते हैं वो गिरकर भी नहीं हारते मेहनत से घबराना नहीं चाहिए मेहनती लोग अपना भाग या खुद बनाने का जज़बा रखते हैं ऐसे लोगों को सफल होने से कोई नहीं रोक सकता सफलता बिना संधर्ष के नहीं मिलती बेशक लक्ष प्राप्ती के रास्ते में कुछ पढ़ाव पर निराशा हाथ लगेगी लिगिन इससे डर नहीं बलकि अपने मंजल तक पहुँचने का तरीका तलाशे सफलता आपके कदमों में होगी गुप्त रखे योजनाए चानक के कहते हैं कि अपने कार्य को पूरा करने के लिए जिन योजनाओ को मन में सोचा है उन्हें मंत्र के समान गुप्त रखकर ही उस पर अमल करते रहना चाहिए अपनी रणनीती को जितना गुप्निय रखेगे तो कार्य पूरा होने की संभावनाए भी अधिक हो जाएंगी अपनी खास प्लानिंग को बता देने से कार्य पूरा नहोने पर हसी होती है साथ ही शत्रू को पता चल जाने से वह हिस्ने अवरोध भी पैदा कर सकता है आने वाली हर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए